समय निकालकर जरूर सुनें। दवाई लेने के बाद अंगूर खाने से आपकी मौत भी हो सकती है। एक सिगरेट आपकी ज़िंदगी के 11 मिनट कम करती है। ज़्यादा टेंशन लेने से आपका खून गाढ़ा होने लगता है, जिससे खून के थक्के बनने लगते हैं और यही कारण है कि ज़्यादा टेंशन लेने से हार्ट अटैक आ सकता है। सुबह खाली पेट चाय नहीं पीनी चाहिए, क्योंकि इसमें मौजूद कैफीन से ब्रेन पावर कम होती है और हमें एसिडिटी की शिकायत होने लगती है। क्या आप जानते हैं इन बातों को भी? एक गिलास गर्म पानी इतना कारगर है कि इसको पीने से हमारे शरीर का 70% दर्द खत्म हो जाता है। गर्म पानी किसी पेन किलर से भी तेज़ी से काम करता है, लेकिन ध्यान रखें, अधिक गर्म पानी का सेवन हमें बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। एल्यूमिनियम के बर्तनों के प्रयोग से अंग्रेजों ने देशभक्त भारतीय कैदियों को रोगी बनाया था, इसलिए आपको भूलकर भी एल्यूमिनियम के बर्तनों का प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि इनसे बीमारी आती है। शरबत और नारियल पानी का सेवन सुबह 11 बजे से पहले अमृत है, उसके बाद इनका सेवन करने से आपको परहेज करना चाहिए। एसी में सोने से आपका मोटापा बढ़ता है, इसलिए नेचुरल वातावरण में रहें। खड़े होकर पानी पीने से हमारे घुटनों का दर्द होने की संभावना बेहद अधिक होती है, इसलिए आपको हमेशा पानी को बैठकर ही पीना चाहिए। कुकर में दाल गलती है, पकती नहीं है, इसके कारण ही हमें गैस और एसिडिटी होती है। जितना हो सके दाल को बिना प्रेशर कुकर के खुला ही पकाएं। क्या आप जानते हैं कि किसके साथ हमें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए? दूध और दही कभी भी एक साथ ना खाएं। दूध के साथ हमें संतरे का जूस नहीं पीना चाहिए। मछली के साथ हमें दही भूलकर भी नहीं खानी चाहिए। तरबूज खाने के बाद हमें पानी नहीं पीना चाहिए, इससे हमें लूज मोशन हो सकते हैं। संतरा और केला हमें एक साथ नहीं खाना चाहिए। ठंडी दही के साथ हमें केला नहीं खाना चाहिए। दूध के साथ मूली नहीं खानी चाहिए। पके हुए चावल के साथ सिरका नहीं खाना चाहिए। दूध के साथ खरबूजा और खीरे का सेवन नहीं करना चाहिए। दही खाने के बाद हमें दूध नहीं पीना चाहिए।
क्या आप जानते हैं कि भावनाएँ हमारे शरीर पर कैसे असर करती हैं? गुस्सा हमारे लीवर को कमज़ोर बनाता है। दुख हमारे फेफड़ों को कमज़ोर बनाता है। चिंता हमारे पेट को कमज़ोर बनाती है। तनाव हमारे दिल और दिमाग को कमज़ोर बनाता है। डर हमारी किडनी को कमज़ोर बनाता है। प्यार और शांति से हमारे दिल और दिमाग दोनों को ही बल मिलता है, इसलिए हमें प्यार और शांति से रहना चाहिए। हँसी तनाव को कम करती है। मुस्कान से हमें खुशी मिलती है। आपको जल्दी बुढ़ापा नहीं आने देती ये पांच चीज़ें, इनके बारे में भी जान लीजिए। पहला, टमाटर। टमाटर को खाना भी चाहिए और स्किन पर हमें लगाना भी चाहिए, क्योंकि टमाटर में लाइकोपिन पाया जाता है, जो त्वचा के लिए बेहद अधिक फायदेमंद माना जाता है। ये आपके शरीर को बढ़ती उम्र से बचाता है, इसलिए इसे रोजाना सलाद के रूप में खाएं और स्किन पर घिसकर इस्तेमाल करें। पानी। यदि स्किन को चमकदार बनाकर रखना है तो शरीर से विषैले तत्वों को बाहर निकालना बेहद अधिक जरूरी है। इसके लिए पानी से बेहतर कुछ भी उपाय नहीं हो सकता, इसलिए दिन भर में कम से कम तीन से चार लीटर पानी आपको जरूर पीना चाहिए। प्लांट बेस्ड फूड्स पर आपको फोकस करना चाहिए। आपको मांस से ज़्यादा प्लांट बेस्ड फूड पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। फल, सब्जियां, साबुत अनाज, नट, बीज, बीन्स आदि का खूब सेवन आपको करना चाहिए। इनमें विटामिन और मिनरल, एंटीऑक्सीडेंट और फाइबर जैसे पोषक तत्व भरपूर मात्रा में होते हैं, जो आपको मोटापे, डायबिटीज़, हृदय रोग, सूजन और कैंसर जैसी बीमारियों से बचा कर रखते हैं। अंकुरित अनाज, अंकुरित मूंग, चना, गेहूं, सोयाबीन आदि को आपको रोजाना नाश्ते में सेवन करना चाहिए। इससे शरीर में प्रोटीन की कमी दूर होती है, साथ ही तमाम विटामिन और मिनरल भी मिलते हैं जो हमारी त्वचा को अंदर से तरोताज़ा बनाकर रखते हैं।
हरी सब्जियां, बथुआ, गाजर, पालक, मेथी, खीरा, लौकी, मूली, सरसों का साग, तोरई आदि सब्जियां खाने से हीमोग्लोबिन मेंटेन रहता है। इसकी वजह से आपके शरीर में भी भरपूर एनर्जी रहती है, साथ ही चेहरे पर भी नेचुरल ग्लो आता है। इसलिए यदि आप इन पांच चीज़ों को खाएंगे तो बुढ़ापा आपसे दूर रहेगा। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसे लगी और कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में आप हमें ज़रूर बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को भी Subscribe करें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं ऐसे ही कुछ ज़बरदस्त टॉपिक के साथ नई वीडियो में। धन्यवाद।